कुल्लू जिला के बौउड़ा में खनन को लेकर चली कशमकश अभी खत्म नहीं हुई है। दलाशनी रोड व सचानी पंचायत के लोगों ने आरोप लगाया कि कोर्ट के स्टे के बाद भी वहां पर खनन शुरू किया गया और पुलिस ने खनन माफिया को सुरक्षा दी है।
वहीं ग्रामीणों ने बताया कि उन्होंने खनन को रोकने का भरसक प्रयास किया है और खनन माफिया लड़ाई झगड़ा करता रहा। ग्रामीण विपिन शर्मा व निशा शर्मा सहित दर्जनों ग्रामीणों ने यहां प्रेस क्लब में आकर बताया कि यदि खनन जारी रहा तो रविवार को एस पी कुल्लू का घेराव करेंगे।
मेरा नाम निशा शर्मा है और हम मैं गांव बडौली की निवासी हूँ। मैं यहाँ पर इसकी ग्रुप की संगठन की प्रधान हूँ और हम तीन पंचायत की महिलाएं इस खनन का विरोध कर रही हैं क्योंकि ये हमारी घासनी है, जहाँ से हम लोग घास लाते हैं, पशुओं को पालते हैं। हमारे बुजुर्ग भी यहीं से घास लाते थे और ये सबकी घासनी है, दो सौ साल पुरानी घासनी है। और जो ये यहाँ पर खनन हो रहा है, हम इसका विरोध कर रहे हैं और हम इसके खिलाफ एस पी कुल्लू का हम कल घेराव करेंगे क्योंकि यहाँ पर जबकि हाई कोर्ट के ऑर्डर थे कि यहाँ पर स्टे लगा हुआ था, फिर भी यहाँ पर पुलिस प्रोटेक्शन के साथ आज उन, उन्होंने काम शुरू किया हुआ है। इसलिए हम कल एस पी सभी महिलाएं हजारों की संख्या में एस पी कुल्लू का घेराव करेगी, नहीं तो इस काम को जल्दी जल्द बंद कर दिया जाए, नहीं तो हम कल घेराव करेंगे।
मैं विपिन शर्मा गांव पचैऊ का स्थायी निवासी हूं। आज हम सचानी, बड़ौली, मडार, शोगी और शहबड़ी और थरास की जनता सभी यहां पर इकट्ठे हुई है। आज राजेश राव द्वारा कोर्ट की जो अवहेलना करके उसने आज जो, जो तीस तारीख कोर्ट निकले हुए थे कि भाई वहाँ पर ना पिटिशनर जाएगा ना डिफेंडर जाएगा, आज जो है पंद्रह तारीख पंद्रह तारीख को राजेश राव ने वहाँ पर काम शुरू कर दिया। तो वहाँ पर जो है एस पी कुल्लू का संरक्षण लेके पुलिस प्रोटेक्शन वहाँ पर साथ में आकर वहाँ पर वो काम शुरू कर रहे हैं। हमारा हमारा एस पी कुल्लू से आग्रह है कि इक्कीस तारीख तक वहाँ पर पुलिस प्रोटेक्शन को बंद करें। अगर बंद नहीं करते तो हम कल एस पी कुल्लू का घेराव करेंगे। इक्कीस तारीख तक यह काम बिल्कुल तरीके से पूरी तरह से यह खनन बंद होना चाहिए।